एक और वैकेंसी आ चुकी है भारत के सभी विद्यार्थियों के लिए और मिनी रतन कंपनी ने, बड़ी मिनी रतन मिनी रतन कंपनी, भारत की मिनी रतन कंपनियों ने एक और अच्छी वैकेंसी निकाली है और ये नया विज्ञापन है। I hope कि आप सभी देख पाएंगे और इसके ऊपर बात करेंगे हम। काफ़ी अच्छी पोस्टें हैं और इसमें भी वही जैसे कि हमने कल बात की थी उसी के दौरान यहाँ पे भी कुछ आठवीं क्लास, दसवीं, आईटीआई, डिप्लोमा यानी कि सभी विद्यार्थियों को यहाँ पे इनवाइट किया गया है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड की मैं बात कर रहा हूँ और आ, आई आप लोगों के लिए, सभी के लिए, विद्यार्थियों के लिए अपडेट है। और आपको बता दें कि मिनी रतन कंपनियों में से निकलने वाली वैकेंसी ऑल इंडियन वैकेंसी होती है, यानी कि ऐसा नहीं है कि अगर आप एक, एक राज्य के स्टूडेंट हैं और उस राज्य में इसकी कंपनी है तो वहीं के, अगर वहाँ के कर सकते हैं, लेकिन बाहर के स्टूडेंट भी अगर आपके पास अच्छी खासी क्वालिफिकेशन है, अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो या भले ही किसी भी प्रकार का हो तो आप इसमें लगा सकते हैं। यानी कि मैं इसकी बात नहीं कर रहा, आपको नौकरी करने के लिए यहाँ पे बेहतर और सबसे बढ़िया आपको यहाँ पे जॉब मिलने वाली है। अभी जो मैं वैकेंसी की बात कर रहा हूँ तो ये आपको यहाँ पे मैं बता दूँ कि ये अप्रेंटिस की वैकेंसी है और अप्रेंटिस के लिए यहाँ पे इनवाइट किया गया है। HAL का आपने नाम सुना होगा, हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड भारत की मिनी रतन कंपनियों में से बड़ी कंपनी है और यहाँ पे रोजगार के रूप में कुछ वैकेंसियाँ अपडेट की गई है। और यहाँ पे देख सकते हैं हम विज्ञापन को यहाँ पे रखें तो ये इसका विज्ञापन कल एक जून को इसका विज्ञापन जारी हो चुका है। और इसकी आवेदन प्रक्रिया की बात करें, इसके बारे में सिलेक्शन प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पे सारी चीज़ें मैं इसीलिए आपको वीडियो के ज़रिए अपडेट करूँगा और पूरी जानकारी आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। तो आप लोगों से हाथ जोड़ के विनती है, अगर आपको अच्छा लगे तो एक बार दिल से लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जो भी हमारे प्यारे विद्यार्थी, नए विद्यार्थी हैं उनके लिए। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो अधिसूचना जो संस्था गवर्नमेंट के जरिए 1961 के अंतर्गत आईटीआई के लिए अप्रेंटिस एक योजना जारी की गई है, जिसमें अप्रेंटिस संस्थाओं को यहाँ पे निर्धारित किया गया है। इसमें आपको बता दें कि आ, समय और समय के आधार पर देखा जाए तो यहाँ पे शिक्ष, जो शिक्षक और विभिन्न शाखाओं के अनुसार विज्ञापन प्रकाशित किया जाता है। जो अप्रेंटिस की, चाहे भले ही भारत के किसी भी क्षेत्र की एक अप्रेंटिस हो, वो सभी इसी में 1991, 1961 के अनुसार तहत इंक्लूड की जाती है। आ, इसमें अभ्यर्थियों HAL और जो लखनऊ है वहाँ से अभी वैकेंसी अपडेट हुई है। और आपको बता दें कि मूल्यांकन आवेदन सभी नियम शर्त को यहाँ पे रख आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे भारत के सभी विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं। सबसे बड़ा सवाल ये होता है कई विद्यार्थियों के मन में जॉब लोकेशन कौन सी होगी, तो आपको बता दें कि यहाँ पे जॉब के लिए यूपी में इसकी जॉब लोकेशन होगी और ऐसा नहीं कि आप यूपी के ही रहने वाले हैं तो आप भारत के किसी भी क्षेत्र से हो, सभी विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहली बात ये आपको ध्यान में रखनी होगी। अब दूसरी बात ये होगी क्वालिफिकेशन के बारे में। यहाँ पे किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त या विभिन्न शाखाओं के अनुसार फीडर, ट्यूनर, मैकेनिकल्स और कई ऐसी ट्रेड हैं, वेल्डर्स, मैकेनिकल वगैरह वगैरह, जो भी आपकी ट्रेड है वो 2018, 19 और 20 के अनुसार पास आउट होना ज़रूरी है, तभी आप इन पोस्टों पे आवेदन कर पाएंगे। आपको बता दें कि अगर आपका रिजल्ट आना बाकी है, फाइनल ईयर का विद्यार्थी है और उसका रिजल्ट आना बाकी है, तो आप इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे, या फिर आपके बैक लग चुकी है आईटीआई के अंदर तो भी आप इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो ये जरा सी चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी होगी। एनसीवीटी और एससीवीटी का जो सर्टिफिकेट है वो आप इसमें लगा सकते हैं। और यहाँ पे देखिएगा सेकंड हम बात करें दसवीं बारहवीं की क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पे दसवीं बारहवीं वाले क्वालिफिकेशन भी इसमें लगा सकते हैं। आठवीं क्लास की बात करें तो आठवीं क्लास के लिए यहाँ पे पास आउट वेल्डर सीट जो वर्क आठवीं क्लास पास आउट सिस्टम के अनुसार, तो ये भी यहाँ पे अलाउ किया गया है। इसमें क्वालिफिकेशन की पूरी डिटेल दी हुई है, लेकिन मैंने आपको मोस्ट चीज़ बताई है। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन है और इन ट्रेड पे हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें विकलांग और पुरुष महिला दोनों इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसमें अभ्यर्थियों की आयु सीमा निर्धारित की जाए तो यहाँ पे देखिएगा 18 साल का विद्यार्थी और 27 वर्ष तक या इससे अधिक तक जो कैटेगरीज है जैसे कि S C, O B C, N C L, इन कैटेगरीज को यहाँ पे इंक्लूड किया गया तो उन उनको यहाँ पे छूट दी जाएगी 5 वर्ष की, 3 वर्ष की, तो वो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। यानी कि मैक्सिमम यहाँ पे 18 से 27 वर्ष क्वालिफिकेशन होगी। इससे अधिक का अगर करना चाहता है तो वो S C, S T, O B C, E W D या फिर एन सी एल का स्टूडेंट होना जरूरी, ओ सॉरी स्टूडेंट होना जरूरी है, तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इच्छुक उम्मीदवार आवेदन बिल्कुल ऑनलाइन कर सकते हैं और इसे अन्य किसी और माध्यम से आप इसे आवेदन करते हैं तो उसे अस्वीकार किया जाएगा, उसे उपयुक्त के रूप में माना नहीं जाएगा। 18 जून से पहले या इस तक खुला रहेगा, इसे आप आवेदन कर सकते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे अप्रेंटिस इंडियन डॉट गो आर पे। तो दोस्तों भारत की बड़ी वेबसाइट है अप्रेंटिस के लिए, तो आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा और 18 जून से पहले अगर आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो इसे सबमिट कर सकते हैं और इसे जमा करवा सकते हैं। आपको बता दें कि आपके पास मेरिट लिस्ट के यहाँ पे किसी प्रकार का कोई एग्जाम वगैरह नहीं होगा, यहाँ पे सिर्फ मेरिट लिस्ट के अनुसार चयनित होगा। 70% आपके पास आईटीआई में पा, पास, पासिंग नंबर्स होना ज़रूरी है और दसवीं में मिनिमम 86, 85 तक मान्य होगा। तो यानी कि मेरिट लिस्ट होगी तो काफ़ी हाई होगी, तो यानी कि आपको यहाँ पे काफ़ी हद तक विद्यार्थियों को आवेदन करना होगा। अगर ज़्यादा से ज़्यादा मेरिट होगी तो आप इसमें नौकरी से बाहर भी रह सकते हैं, विच्छित, इच्छुक भी रह सकते हैं। यहाँ पे आपको बता दें कि बाईस छः 2021 तक आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। तो ये इसका विवरण है। I hope कि आप सभी विद्यार्थी समझ पाए होंगे। अगर आपको फिर भी किसी भी विद्यार्थी को डाउट है तो आप हमें कमेंट में लिखें, हम आपकी मदद करेंगे। और अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you. जय हिंद दोस्तों।